कोटा में अनन्दपुरा थाना के पास बने नए फ्लाय ओवर और साइड लेन के कारण एक्सिडेंचल चोन पन गया है जहां रोज तेज गती से बाहनों के दोड़ने के कारण सडक तुर्खटनाए हो रही है दरसल अनन्दपुरा थाने के पास जलावार भामवशा मंडी अनन्दपुरा के साथ सुभाश नगर की तरफ से आने वाला ट्रैफिक मिलता है स्पीड ब्रेकर नहीं होने के कारण जहां रोज वहन आपस में टकराते हैं इसके साथ ही स्कूल और कॉलेज के छुट्टी होने पर विशेश च्छान रखना पड़ता है इस्थानी लोगों का कहना है कि स्पीड ब्रेकर नहीं होने के कारण तीनों दिशाओं से तेजरफतार से वहान आते हैं यही कारण है कि चौराहों पर रोज़ाना तीन से च्छार सडखाट से होते हैं इदर से गाड़ा स्पीड आती जाती है रोज अब वो सामने वाला से पताने के गाड़ी दीरे चलेगी नहीं इसलिए वो आते हैं फीचे से आगे से टुक जाती है इसलिए रोज नहीं काम हो रहा है चलता है तो इसको इसको कंट्रोल भी करना पर या तो क्या ट्राफिक अराम से देरे देरे चालता है